हेलो दोस्तों, आप android phone use करते हो, आपके पास दोस्तों एक android phone है और क्या दोस्तों आपका android phone काफ़ी ज़्यादा हैंग होता है, आप अपने android phone के हैंग इशू से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हो। आप दोस्तों कुछ भी अपने android phone में यूज़ करते हो, किसी भी एप्लीकेशन को चलाते हो तो आपका android phone दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हैंग होता है, जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हो। बहुत सारे ऐसे एंड्रॉयड यूज़र हैं जिनका android phone दोस्तों सिर्फ चार जी बी छः जी बी RAM वाला फ़ोन होता है। इसकी वजह से दोस्तों आपका फ़ोन जो है काफ़ी ज़्यादा हैंग होता है। एंड दोस्तों बहुत सारे ऐसे एंड्रॉयड यूज़र हैं जो अपने android phone में गेम खेलते हैं, लेकिन दोस्तों गेम सही से काम नहीं करता है। हमेशा दोस्तों आपका android phone hang होता है गेम खेलते टाइम भी। तो आज मैं दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को RAM को इंक्रीज़ करने का एक सेटिंग बताने वाला हूँ। अगर दोस्तों आपका android phone में चार जी बी RAM है तो उसको दोस्तों आप इंक्रीज़ करके बढ़ा के आठ जी बी RAM को कर सकते हो। तो आज मैं दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका आपको बताने वाला हूँ और मैं दोस्तों अपने android phone में इस सेटिंग को अप्लाई करके आपके सामने ही दोस्तों मैं दिखाने वाला हूँ RAM को इंक्रीज़ कैसे किया जाता है। यही सेटिंग दोस्तों आपको अपने android phone में अप्लाई करना है, फिर दोस्तों आपका android phone hang होना बंद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कौन सा है वो एक सेटिंग। तो वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताने वाला हूँ, फुल प्रोसेस दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने android phone में RAM कैसे इंक्रीज कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में चले जाना है। सभी फ़ोन में दोस्तों अलग-अलग तरीके से सेटिंग्स खुलकर आते हैं RAM को इंक्रीज़ करने का। तो अगर दोस्तों आपको सेटिंग्स में RAM इंक्रीज़ करने का ऑप्शन नहीं आ रहा तो यहाँ पे आप सर्च का ऑप्शन देख रहे हो, यहाँ पे आप तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे RAM को टाइप करोगे तो यहीं पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा RAM अबाउट डिवाइस। इस पे दोस्तों आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों आप उस RAM वाले सेटिंग्स में आ जाओगे। तो यहाँ से दोस्तों आप टाइप भी कर सकते हो एंड दोस्तों सेटिंग्स में जाके डायरेक्ट आपको चले जाना है अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको यहीं पे ऑप्शन दिख जाएगा RAM का। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मेरा यहाँ पे RAM जो है वो छः जी बी है। मेरा android phone दोस्तों छः जी बी का है। तो आपके सामने ही दोस्तों इस वीडियो में मैं RAM को इंक्रीज़ करके दिखाने वाला हूँ। तो RAM पे दोस्तों आप क्लिक कर देना है। RAM पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए अपने RAM को आप बढ़ा सकते हो, दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, मतलब दो जी बी मैं बढ़ाऊँगा तो छः प्लस दो मतलब कि दोस्तों आठ जी बी मेरे android phone हो जाएगा। यहाँ जो चार लिखा है दोस्तों तो छः प्लस चार मतलब कि दोस्तों दस जी बी मेरे फ़ोन में RAM हो जाएगा। और यहाँ पे लास्ट में छः जी बी मतलब कि दोस्तों बारह जी बी तक मैं दोस्तों अपने फ़ोन, फ़ोन के RAM को इंक्रीज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं चार जी बी तक करने वाला हूँ, मतलब कि दोस्तों चार जी बी RAM अपने android phone का बढ़ाने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख लो छः जी बी दोस्तों मेरा RAM है। तो इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है और यहाँ पे दो की जगह आपको चार पे क्लिक कर देना है। आप दोस्तों छः भी बढ़ा सकते हो। आपके android phone में आठ जी बी RAM हो तो यहाँ पे दोस्तों आपको आठ जी बी शो करेगा, तो आठ जी बी तक ही आप RAM को इंक्रीज़ कर सकते हो।
तो चार जी बी पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे देखोगे कि आपको कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है सेव करने का या फिर दोस्तों इंक्रीज़ करने का। तो आपको करना क्या है दोस्तों, सिंपली से बस आपको बैक करना है, यहीं पे फिर आपको ऑप्शन शो करने लगेगा। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको शो करेंगे, रीस्टार्ट नाउ का, नॉट नाउ एंड दोस्तों डिस्कार्ड चेंजेस। तो दोस्तों आपको करना क्या है, पहला नंबर वाला जो ऑप्शन है रीस्टार्ट नाउ पे, इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका android phone जो है वो स्विच ऑफ हो जाएगा। स्विच ऑफ होने के बाद फिर से रिस्टार्ट होगा, तब तक आपको दोस्तों वेट कर लेना है। कोई भी छेड़छाड़ दोस्तों आपको अपने android phone में नहीं करना है। तो जब तक दोस्तों मेरा android phone चालू होता है तब तक मैं वीडियो को फास्ट कर देता हूं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो यहाँ पे दोस्तों फिर आपसे आपके फ़ोन का पासवर्ड मांगा जाएगा। आपने जो लॉक स्क्रीन पर पासवर्ड डाला है उसी को आपको इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद दोस्तों आपका android phone रीस्टार्ट पूरी तरीके से हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपका फ़ोन दोस्तों पहले से काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। एक बार ज़रूर दोस्तों इस सेटिंग अप्लाई करिएगा। एंड दोस्तों RAM को चेक करने के लिए कि आपका android phone का RAM इंक्रीज़ हुआ है, बढ़ा है या फिर नहीं बढ़ा है, तो आपको दोस्तों सेटिंग्स पे क्लिक करना है और फिर से दोस्तों आपको उसी अबाउट फ़ोन में चले जाना है या फिर अबाउट डिवाइस में। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जहाँ पहले मेरा छः प्लस दो शो कर रहा था, अब दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए छः प्लस चार शो कर रहा है। तो इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पे देखिए जो पहले दो पे यहाँ पे शो कर रहा था, अब यहाँ पे चार पे शो करने वाला है। मतलब कि दोस्तों मेरा android phone अब दस जी बी पे हो गया है। तो इसी तरह दोस्तों आप भी अपने android phone के RAM को इंक्रीज़ कर सकते हो। कोई प्रॉब्लम दोस्तों नहीं है, आप अपने RAM को बढ़ा सकते हो। गेम वगैरह खेलोगे आप या फिर कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो दोस्तों लैग नहीं होगा, हैंग नहीं होगा। तो यही था दोस्तों वीडियो। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। एंड दोस्तों चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।